Hello and good morning everybody, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही बेहतरीन होंगे और आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। तो मैं संदीप कुमार आप सभी का study tips यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत करता हूँ, जहाँ पे आपके लिए फिर से 100 डेज टारगेट बैच के अकॉर्डिंग लेकर आया हूँ number system का पार्ट थ्री, यानी कि आज हम लोग number system के पार्ट थर्ड में हम लोग चल रहे हैं और बहुत से इजी टिप्स एंड ट्रिक्स हम लोगों ने सीखा है और यहाँ पे और भी सीखने वाले हैं। इससे आसान और कहाँ है। डेफिनेटली अगर आपके पास बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक्स हैं और आपने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्रैक्टिस किया हो तो आपके लिए एग्ज़ाम को निकालना चुटकियों का काम हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए पहले क्वेश्चन की तरफ, यानी कि आज के जो पार्ट थर्ड में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा पार्ट टू के लेकर, तो वो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन होगा। ओके, तो देखते हैं जल्दी से जल्दी क्या है इसका क्वेश्चन। दो क्रमागत सम संख्याओं यानी कि even number, even number, even number, okay, दो क्रमागत सम संख्याओं के वर्गों का अंतर 100 है, छोटी संख्या का मान क्या होगा? यानी कि जो छोटा संख्या है, छोटी संख्या है जो, उस नंबर का वैल्यू क्या होगा? तो छोटी संख्या कैसे निकालेंगे? तो 100 माइनस फोर डिवाइडेड बाई फोर कर देंगे, 24 इज योर आंसर. देखिए बहुत ही शॉर्ट में ये बन गया। अब इसके कैसे हमको याद रखना है कि कैसे हम इसको बनाएंगे, ये ट्रिक्स आपको कैसे याद रखना है। आप प्रैक्टिस दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे, मैं गारंटी देता हूँ कि आप ये चीज़ नहीं भूलोगे कभी, लेकिन प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। मैं आपको बताता हूँ कि किसी भी टीचर से अगर आपने ये सुना होगा या कोई भी ऐसे हैं आ, कहीं से भी कि आपको एक बार देख लो ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे, ये नहीं होगा, ये गलत बात है। आपको प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, अगर आपको वो चीज़ पता भी है तो आप एग्ज़ाम में हो जाओगे कंफ्यूज, और जो आंसर आप इजीली बना सकते थे वो आंसर आप नहीं बना पाओगे, और अगर बन भी गया तो वो गलत करके आओगे। इसीलिए प्रैक्टिस आपको बहुत ही ज़्यादा वैल्यू में करना है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप नंबर चेंज कर लो, वो वैल्यू चेंज कर लो, और आप उसी ट्रिक्स को आप दो तीन बार प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या HOT TRICKS यहाँ पे लगता है। दो क्रमागत सम अथवा विषम, यानी इवन, इवन या ऑड, ठीक है, इवन या ऑड संख्याओं का वर्गों का अंतर अगर डी दिया होगा तो छोटी संख्या का मान, अभी बड़ी संख्या पे भी हम लोग चलेंगे कि बड़ी संख्याओं का मान क्या होगा उसमें भी चलेंगे, तो उस छोटी संख्या का मान होगा D minus four, D minus four, यानी कि जितना अंतर दिया हुआ है उतना माइनस फोर डिवाइडेड बाई फोर कर देंगे तो आपका ये छोटी संख्या का वैल्यू आ जाएगा। ओके, तो ये अच्छी बात है कि आपको सीखने में बड़ा मज़ा आ रहा है और सीखना भी चाहिए, क्योंकि सीखने से आपको और भी ज़्यादा प्रैक्टिस में मज़ा आएगा धीरे धीरे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसी का अगर बड़ी संख्या आपको निकालने दिया जाए तो फिर कैसे आप निकालोगे? तो नेक्स्ट एग्जांपल 16 में हम लोग देखते हैं कि दो क्रमागत सम संख्या, ठीक है, यानी कि फिर से वही इवन नंबर के लिए ही दिया गया है।
संख्याओं के वर्गों का अंतर 100 है। सेम क्वेश्चन मैंने लिया है ताकि आपको समझा पाऊँ अच्छे ढंग से। आप इसमें अलग-अलग वैल्यू आप ऐड करके आप चेक कर सकते हो और देख सकते हो कि आंसर आ रहा है कि नहीं। आप इसको लॉन्ग, लॉन्ग टर्म से या लॉन्ग मेथड से भी आप बना सकते हो, लेकिन उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम टेकन हो जाएगा। लेकिन हमारे एग्जामिनेशन अभी जो COMPETITIVE EXAMINATION है वो आपके टाइम मैनेजमेंट को बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल मानते हैं। यानी कि अगर आप टाइम मैनेजमेंट अच्छे ढंग से वहाँ पे कर रहे हो तो आपकी एग्ज़ाम आपके हाथ में रहेगी, मतलब आसानी से आप उसको क्रैक कर सकते हो, है ना। तो चलिए क्या है इसका, दो क्रमागत सम संख्याओं के वर्गों का अंतर 100 है, बड़ी संख्या का मान क्या होगा। देखिए वहाँ पे छोटी संख्या हम लोग निकाले थे, यहाँ पे हम लोग बड़ी संख्या निकालेंगे। ओके, तो बड़ी संख्या equal to hundred plus four divided by four equal to twenty six. आप देख लेना one zero four divided by four करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आएगा। ओके, तो इसमें कुछ नहीं ट्रिक्स है, उसमें जो HOT TRICKS एक बार देख लेते हैं, इसके बाद दोनों के बीच में डिफरेंस भी समझा देता है। दो क्रमागत सम अथवा विषम यानी कि इवन या ऑड नंबर्स के वर्गों का अंतर अगर d है तो बड़ी संख्या का मान अगर वैल्यू पूछा जाए तो d प्लस फोर जो अंतर है यानी कि डिफरेंस प्लस फोर कर देंगे, डिवाइडेड बाय फोर कर देंगे तो टोटल नंबर आपका जितना भी निकल जाएगा वो आपका बड़ी संख्या होगा। देखिए छोटी संख्या में हम लोगों ने d माइनस फोर का टर्म यूज़ किया था और यहाँ पे प्लस वाला टर्म यूज़ कर रहे हैं, तो यही दोनों के बीच में डिफरेंस है जो कि आप आसानी से समझ चुके हो। तो चलिए कमेंट कीजिएगा अगर किसी को किसी भी तरह का परेशानी हो या आपका कुछ डिफरेंट टाइप का क्वेश्चंस हो जिसको आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है या कन्फ्यूज़न है आप लोगों को सॉल्व करने में, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। और हमारे चैनल पर नए हो तो डेफिनेटली आपको इतनी अच्छी क्लासेस मिल रही है फ्री ऑफ कॉस्ट और हंड्रेड डेज टारगेट बैच में आप एंटर कर चुके हो तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और नोटिफिकेशन का जो बेल है, जो घंटी है, उसको तो दबा ही देना, क्योंकि उससे आपको जल्दी से जल्दी अपडेट मिल जाएगा जब भी हमारा वीडियो अपलोड होगा। और वीडियो अपलोड का टाइम भी है वो मैं आपको क्लास के लास्ट में समझाऊंगा, एक बार बताऊंगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कि क्या टिप्स एंड ट्रिक्स है नेक्स्ट क्वेश्चन का, ठीक है। तो किस तरह के क्वेश्चंस, ये सब जितने क्वेश्चंस हैं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि हमने प्रीवियस ईयर और मेथड्स या जो भी आपके पैटर्न सिलेबस हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने उठा के यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं कि दो कर, आप कोई भी एग्जाम देते हो तो आपको ये पता चल ही गया होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं। आप कोई भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस बैंक या कोई भी प्रैक्टिस सेट उठा के देख लो, इस तरह के क्वेश्चंस भरे पड़े हैं वहाँ पे, ठीक है। और बच्चे क्या करते हैं, इजीली वहाँ पे जाके नहीं बना पाते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। इसलिए आप ज़रा सा प्रैक्टिस करोगे ये सब ट्रिक्स को तो डेफिनेटली आप विजयी हासिल करके होगे, विजयी होके आ जाओगे वहाँ से। ओके, तो चलो देखते हैं हम लोग दो क्रमागत धनात्मक संख्याओं का, यहाँ पे धनात्मक संख्याओं के बारे में बोल रहा है कि वर्गों का अंतर 37 है, छोटी संख्या के मान क्या होगा। यहाँ पे सिर्फ धनात्मक चेंज कर दिया, वहाँ पे सम विषम था, सम था, यहाँ पे धनात्मक कर दिया।
तो छोटी संख्या क्या होगा, thirty seven minus one divided by two equal to eighteen, thirty seven minus one equal to thirty six by two, इसको कटा दो तो एटीन आ जाएगा आंसर। ये रहा आपका आंसर आपके हाथों में। तो कैसे इसका ट्रिक्स रहा है, क्या ट्रिक्स लगाएंगे तो देख लेते हैं हम लोग एक बार। दो क्रमागत धनात्मक संख्याओं के वर्गों का अंतर d है, छोटी संख्या का मान क्या होगा, तो इसका ट्रिक्स है d minus one divided by two. इसको आप सॉल्व कर लोगे, आपका आंसर मिल जाएगा। ओके, याद रहे हमेशा ये धनात्मक यानी कि पॉजिटिव नंबर्स के बारे में बोल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ कि किस तरह का नेक्स्ट पैटर्न कैसे पूछा जाता है वो चीज़ हम लोग देखते हैं। किसी संख्या में देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी ये क्वेश्चन तो लगभग पूछा ही जाता है। यहाँ पे जितने वैसे तो जितने हम लोग टर्म्स यहाँ पे जितने टाइप्स के हम लोग पैटर्न देख रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट है। आप सिर्फ इतना कोई प्रैक्टिस करके जाओगे तो आपका एग्जाम डेफिनेटली आराम से निकल जाएगा, लेकिन प्रैक्टिस ज़रूर करना है इसके ऊपर में, ठीक है, तभी आपको याद रहेगा, अदरवाइज कंफ्यूज रहोगे। किसी संख्या में सात से गुना, देखिए किसी को भी मिसगाइड नहीं कर सकते हम लोग, मिसगाइड नहीं करना चाहिए किसी को भी। ऐसा नहीं कि आप इतना ही पढ़ के जाओ, यही पढ़ के जाओ, यही क्वेश्चन आएगा, दस नंबर आपके हाथ में, नहीं, ये झूठी बात है, इस पर बिलीव मत करना कभी भी। आप खुद से क्वेश्चन का पैटर्न सर्च करो, खुद से पैटर्न उसका सर्च करो, इसके बाद आप देखो कि इस तरह के क्वेश्चंस के पैटर्न पूछ रहा है, ये तो हम लोग अपने एक्सपीरियंस से बता देते हैं, है ना, अपने एक्सपीरियंस से बताते हैं कि हाँ ये आता है, डेफिनेटली ये सब आता ही है, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस तभी मिलेगा एग्जाम के प्रति जब आप खुद उसको समझ जाओ कि हाँ ये आता है। ओके, क्योंकि आप जब तक कोई एग्ज़ाम को नहीं समझोगे, एग्ज़ाम पैटर्न को नहीं समझोगे, आपका एग्ज़ाम निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी आप देखते होंगे कि बच्चों का इजीली एग्ज़ाम निकल जाता है, तो क्यों निकल जाता है? क्योंकि उन्होंने पूरा पैटर्न को समझ लिया है कि आखिर इसका पूछने का टर्म क्या है, ये किस तरह से पूछ सकता है, इसका कहाँ तक पूछने का एबिलिटी है, है ना। तो वो चीज़ को आप फोकस करोगे तो डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम ईजिली फर्स्ट अटैम्प्ट पे, गारंटेड बता रहा हूँ, फर्स्ट अटैम्प्ट पे आप निकालोगे। आते हैं नेक्स्ट पैटर्न क्वेश्चन पे। किसी संख्या में सात से गुना करके गुणनफल में जो आपका गुणनफल आएगा, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन जो आएगा, उसमें सात जोड़ने पर संख्या यदि सत्रह से विभक्त हो जाए, विभाजित हो जाए, यानी डिवाइड हो जाए, तो वो सबसे छोटी संख्या या छोटी विभाज्य संख्या क्या होगी। देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे, यहाँ पे आपसे क्या पूछा जा रहा है कि जो भी संख्या में सात से गुना करके गुणनफल में सात ही जोड़ दिए हम लोग, ठीक है, तो उसमें जब वो नया संख्या जो बना तो वो सत्रह से वो डिवाइडेड हो जा रहा है, तो उसमें छोटी संख्या कितना होगा निकालो इसको। तो seven into seventeen minus one plus seven, simple सा बात है, सात से गुना करके हम लोगों ने सात जोड़ दिया था तो जितना आया था उतना। तो इसको जब सॉल्व करेंगे, आप सॉल्व करके देख रहा हूँ वन वन नाइन आएगा इसका सही आंसर। आप इसको लॉन्ग मेथड में चाहो तो लॉन्ग मेथड में भी बना सकते हो।
ठीक है, लेकिन हम लोग तो स्मार्ट विधि से यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो स्मार्ट तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे आते हैं इसके ट्रिक्स के ऊपर कि क्या टिप्स और HOT TRICKS है यहाँ के। तो किसी संख्या में ए से गुना करके गुणनफल में ए ही जोड़ देते हैं, ठीक है, और जोड़ने पर संख्या जो मिलता है यदि बी से विभाजित हो जाए तो वह छोटी विभाजित संख्या क्या हो जाएगा, तो a into b minus one plus a, बस इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आपके हाथ में, ठीक है। तो ये सब ज़बरदस्त ट्रिक्स हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। आप study tips के साथ हो, आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लो अभी तक अपने अगर नहीं किया हो, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है किसी भी टाइप के एग्जामिनेशन के लिए। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अभी इसी टाइप के क्वेश्चंस है, लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चंस को घुमा दिया है, पैटर्न समझना है यहाँ पे, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 19 में हम लोग चलते हैं। किसी भी संख्या में 13 से गुना यानी 13 से इसको मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लाई कर दिए, गुना कर दिए, और गुणनफल में 13 घटा दिए, वहाँ पे जोड़ रहे थे यहाँ पे घटा दिए हैं, ठीक है। वहाँ पे क्या कर रहे थे, वहाँ पे एडिशन कर रहे थे, यहाँ पे हम लोग गुणनफल में क्या कर रहे हैं, उसका जो भी मल्टीप्लिकेशन का जो भी वैल्यू आया उसमें हम लोग घटा दिए, इसमें माइनस, ये देखो सब्सट्रैक्ट यहाँ पे हो गया ये। तो संख्या किसी भी संख्या से ये 9 से विभाज्य हो गया, तो वह छोटी संख्या विभाज्य संख्या निकाले, तो छोटी संख्या निकालते हैं thirteen into nine plus one minus thirteen, आप निकालोगे तो आपका आंसर आपके सामने है, ठीक है। देखिए इसको कैसे चेंज किया हम लोग, ट्रिक्स में थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है, बाकी सब है, क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंजिंग हो गया है, तो हम लोग जस्ट उसका थोड़ा सा चेंज कर देंगे ट्रिप्स में। तो किसी संख्या में ए से गुना करके गुणनफल में ए घटा दिए, वहाँ पे जोड़ रहे थे यहाँ पे घटा दिया, और वो बी से विभाज्य हो, तो इसका आंसर क्या होगा, तो a into b plus one minus a. आप पीछे जाके उसका डिफरेंस भी जान सकते हो। अगर आपने number system के पहला और दूसरा पार्ट को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर से ज़रूर देखो, ठीक है। आते हैं एक और बहुत ही बढ़िया टिप्स है। इस ट्रिक्स को बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। मैं डेफिनेटली बता रहा हूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन अब तक का number system में है, ठीक है। क्या है, एक विद्यार्थी को किसी संख्या से 15 से गुना करने को कहा गया, किंतु उन्हें गलती से या भूलवश उसने क्या किया, उस संख्या को उसे क्या कर दिया, भाग दे दिया। मतलब बोला था कि गुना कर दो 15 से, उसने संख्या को 18 से भाग दे दिया। ओके, अब क्या है, उत्तर सही से एक सौ आठ सौ सात कम आ गया, काम आ गया लिख दिया हुआ है, कम आ गया। ओके, बताएँ कि वह संख्या क्या थी, वो संख्या क्या थी, तो कितना हो गया, eight zero seven into eighteen करके डिवाइड कर देना है fifteen into eighteen minus one, यानी कि इसको eight zero seven into eighteen करके डिवाइड कर देना है पंद्रह गुना अठारह माइनस वन।
आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए इसका HOT TRICKS क्या है। यदि किसी संख्या में m से गुना करने के जगह n से, n एक ले लेते हैं यहाँ पे, डबल n टाइप हो गया है, तो n से भाग देने पर प्राप्त उत्तर सही उत्तर से a कम हो जाता है, तो वो संख्या क्या होगा? तो a into n divided by m n minus one, ये आपका HOT TRICKS हो गया। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, चलिए ये आपका फुल हो गया आपका, जितना भी हम लोगों ने अच्छे ढंग से जो भी पैटर्न में आपके क्वेश्चंस आते हैं एसएससी में, या आप सीजीएल दे रहे हो, CHSL दे रहे हो, CPO दे रहे हो, या RRB-NTPC का सेकेंड टायर दे रहे हो, है ना, अभी सेकेंड टायर आने वाला है, अगर फर्स्ट नहीं हुआ तो फर्स्ट टायर में भी इस तरह के पैटर्न पूछते हैं, पूछे हैं, है ना। GROUP D का आप अगर आप EXAM देते हो, GROUP D में भरा पड़ा रहेगा आपका इस तरह का पैटर्न और सवाल। और कोई भी EXAM आप दे रहे हो तो यह ट्रिकी मैथ्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो 100 डेज टारगेट बैच में अगला मेरा जो क्लास होगा, यहाँ तक तो था हम लोग number system, अगला हम लोग एलसीएम और एचसीएफ का ही इसी तरीके के ज़बरदस्त से ज़बरदस्त टाइप्स के टिप्स और ट्रिक्स देखेंगे और पैटर्न्स देखेंगे जो आपके SSC, RRB, NTPC GROUP D ये सब में सभी में आ चुका है और आता रहेगा ये हमेशा। ये होता है ना जैसे अजर अमर है ये सब पैटर्न, उसी तरह ये सब पैटर्न भी अजर अमर है। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में एलसीएम और एचसीएफ के कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट, बिंदु और बहुत ही ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स के mathematics के साथ। और तब तक के लिए आपसे लेता हूँ विदा। प्रैक्टिस करते रहिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, और हमारे 100 डेज टारगेट बैच में आप जुड़े रहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे सुबह के 7 बजे आपको करंट अफेयर्स मिल जाता है, सुबह के 7 बजे आपको करंट अफेयर्स मिल जाता है। इसके बाद फिर 10 बजे से 10 बजे तक आपको मैथ्स या aptitude का, aptitude का आपका, अ, वीडियो मिल जाएगा आपको। इसके बाद फिर 1 बजे आपका फिर से आपका जीएस, जनरल साइंस, जीके ये सब का कोई मिल जाएगा। इसके बाद 6 बजे से 7 बजे तक आपको फिर से रीजनिंग का भी पार्ट मिल जाएगा, जिसमें बेहतरीन से बेहतरीन हमारे फैकल्टी और बहुत ही एक्सपीरियंस फैकल्टी आपको यहाँ पे आपको बहुत ही शानदार ढंग से समझाएँगे और बताएँगे। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। और कीप प्रैक्टिस एंड गो, एकदम जैसे करना है इसको क्रैक करना है हम लोग को EXAM, बहुत ही ज़्यादा मेहनत कीजिए। मिलता है फिर से। आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे टेलीग्राम लिंक पे आप जाके क्लिक करके आप वहाँ पे जाके ज्वाइन करके फ्री ऑफ कॉस्ट आप ले सकते हैं। ये पूरा कोर्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। Thank you so much, have a nice day.